नमस्कार दोस्तों, मैं उत्कर्ष द्विवेदी स्वागत करता हूं आपका tcs jai ho में। देखिए दोस्तों, 100 अति महत्वपूर्ण muhavre एवं लोकोक्तियों का संकलन इस वीडियो में है। आप इसे अवश्य देखकर जाइए। मुझे विश्वास है कि यहीं से जो आएंगे पूछे जाएंगे प्रश्न, यहीं से पूछे जाएंगे। बाकी जो आसान है वो तो आप सब कर लेंगे। इसमें हमने बहुत ही जो अति महत्वपूर्ण है muhavre एवं lokoktiya जो पिछली परीक्षाओं में पूछे गए हैं या फिर जो पूछे जा सकते हैं, संभावना जिनकी है, ठीक, तो उनका संकलन है इसमें। चलिए शुरू करते हैं देर न करते हुए। आए थे हरिभजन को ओटन लगे कपास, अर्थात वांछित कार्य को छोड़कर अन्य कार्य करना। केवल अर्थ और केवल जो है मुहावरा, lokoktiya और उनका जो अर्थ है वो दे दे रहा हूं, वाक्य प्रयोग आप कर लीजिएगा, ठीक है। आए थे हरिभजन को ओटन लगे कपास, अर्थात वांछित कार्य को छोड़कर, जो कार्य करना चाहिए उसको छोड़ करके अन्य कार्य में लग जाना। आंखों में गढ़ना, अर्थात वस्तु को पाने की उत्कट लालसा, किसी वस्तु को पाने की उत्कट लालसा आंखों में गढ़ना। जूतम पैजार, अर्थात लड़ाई झगड़ा होना। पौ बारह होना, अत्यधिक लाभ होना, पौ बारह हो गए, अत्यधिक लाभ, ठीक। खिचड़ी पकाना, किसी षड्यंत्र की तैयारी करना। नीम हकीम खतरे जान, अर्थात अल्प ज्ञान हानिकारक होता है। नीम हकीम खतरे जान, जान खतरे में पड़ जाना, अर्थात अल्प ज्ञान हानिकारक होता है। सब्ज बाग दिखाना, अर्थात प्रलोभन देना, सब्ज बाग दिखाकर कोई काम ले लेना किसी से, अर्थात प्रलोभन देकर कोई काम ले लेना। जैसे नेता है वो सब्ज बाग दिखाते हैं चुनाव के पहले, है ना। खुदा गंजे को नाखून न दे, अर्थात अत्याचारी को शक्ति नहीं मिलनी चाहिए, ठीक। कभी नाव गाड़ी पर तो कभी गाड़ी नाव पर, अर्थात एक दूसरे की सहायता करना। उड़ती चिड़िया के पंख गिनना, अर्थात असंभव कार्य करना। नक्कार खाने में तूती की आवाज, अर्थात समर्थ व्यक्ति के सामने असमर्थ व्यक्ति का प्रभाव नहीं पड़ता है। इस बार पूछा भी गया था। आंख के अंधे नाम नयन सुख, अर्थात गुणों के विपरीत नाम का होना। चिकना घड़ा होना, अर्थात निर्लज्ज होना। चिकना घड़ा होना अर्थात निर्लज्ज होना। जैसी बहे बयार पीठ तब तैसी दीजय, अर्थात समय के अनुसार कार्य करना। जैसी बहे बयार, हवा जिस तरह बहे, अर्थात पीठ तब तैसी दीजिए, समय के अनुसार काम करना। दांत गड़ा देना, अर्थात दूसरे की वस्तु पर लालच करना। ऐसे अंग्रेजों का क्या था कि यहाँ पर यहाँ की अर्थव्यवस्था, जो यहाँ जो कच्चा माल था, जो यहाँ की आर्थिक संपन्नता थी, उस पर अंग्रेजों ने दांत गड़ा दिया था, दूसरे की वस्तु पर लालच। चांद पर थूकना, अर्थात निर्दोष पर कलंक लगाना, ठीक है ना।
या फिर सम्मानित व्यक्ति का अनादर करना, है तो ये दोनों होगा। आठ आठ आंसू रोना अर्थात बुरी तरह पछताना, आठ आठ आंसू रोना। उल्टी गंगा बहाना अर्थात नियम विरुद्ध कार्य करना। उल्टी गंगा बहाना का अर्थ क्या है? नियम के विरुद्ध कार्य करना। कलम तोड़ना अर्थात अच्छा लिखना, ठीक। ठाक के, ढाक के तीन पात, यहां लिखा नहीं गलती से, ढाक के तीन पात अर्थात दोस्तों सदा जो है एक ही दशा में रहना, ठीक है ना। जैसे उसके कर्म ही ऐसे हैं जिसके कारण उसके सदा ही ढाक के तीन पात रहता है, अर्थात हमेशा जो है एक ही दशा में रहता है। अंगूठे पर मारना अर्थात परवाह न करना। कान काटना, मात देना, ठीक। कान काटना मतलब मात देना, तो कान काटना मतलब मात देना या फिर पराजित करना या फिर किसी से बढ़कर होना, ठीक है ना। अच्छा, एक दिन एक चीज ध्यान रखिएगा, कान कतरना भी आ सकता है, तो कान कतरना और कान कटना में अंतर हो जाएगा। कान कतरना मतलब अधिक होशियार हो जाना होता है, कान कतरने का अर्थ, लेकिन कान काटना मतलब मात देना या पराजित करना या किसी से बढ़कर होना। नजर करना मतलब भेंट करना कोई चीज। जूतियों में दाल बांटना, जूतियों में दाल बांटना अर्थात लड़ाई झगड़ा होना, जूतियों में दाल बांटना। घड़ों पानी पड़ना अर्थात लज्जित होना। पढ़े फारसी बेचे तेल, यह देखो कुदरत का खेल, अर्थात योग्यता होते हुए भी विवशता के कारण निम्न कार्य या छोटा कार्य, निम्न स्तर का कार्य करना। पढ़े फारसी बेचे तेल, यह देखो कुदरत का खेल। खेत रहना अर्थात शहीद होना। आस्तीन का सांप अर्थात कपटी मित्र। तू डाल डाल मैं पात पात अर्थात चालाकी का जवाब चालाकी से। बहती गंगा में हाथ धोना अर्थात अवसर का लाभ उठाना। सिर खाना अवांछित संवाद करना, ठीक। कागजी घोड़े दौड़ाना अर्थात व्यर्थ की लिखा पढ़ी करना। गोद में लड़का शहर भर में ढिंढोरा अर्थात पास में वस्तु रहते हुए चारों ओर खोजना। तन पर नहीं लत्ता पान खाए अलबत्ता अर्थात झूठा दिखावा करना। तन पर नहीं लत्ता पान खाए अलबत्ता, झूठा दिखावा करना। घी के दिए जलाना अर्थात खुशी मनाना। आंख का अंधा गांठ का पूरा अर्थात मूर्ख किंतु धनी। कान काटना अर्थात चतुर होना, चालाक होना। ये दोस्तों गलत लिख गया है यहाँ पे, चतुर होना नहीं होगा ये, ठीक। ज्यादा बढ़कर होना किसी से या पराजित करना किसी को, ठीक, मात देना कान काटना का अर्थ होगा, ठीक, इसको सही कर लीजिएगा। घड़ी में तोला घड़ी में माशा अर्थात जरा सी बात पर खुश और नाराज हो जाना।
अपने मरे बिना स्वर्ग नहीं दिखता, अर्थात स्वयं प्रयत्न करने पर ही काम बनता है। अपने मरे बिना स्वर्ग नहीं दिखता, अर्थात स्वयं प्रयत्न करने पर ही काम बनता है। नाक रगड़ना अर्थात याचना करना या खुशामद करना। न नौ मन तेल होगा न राधा नाचेगी, अर्थात असंभव कार्य, ठीक है ना, असंभव कार्य या फिर कोई ऐसी शर्त रख देना जो पूरी ना हो पाए, ठीक। सिर उठाना अर्थात विद्रोह करना, ठीक। नई जमीन तोड़ना, अनूठा प्रयोग करना, ठीक, नई जमीन तोड़ना। सोने में सुगंध होना अर्थात सुंदर वस्तु में और ज्यादा गुण होना। भीगी बिल्ली होना अर्थात डर जाना। कलेजे पर सांप लोटना अर्थात ईर्ष्या से जल जाना। औंधी खोपड़ी अर्थात मूर्ख होना। कोयले की दलाली में हाथ काले अर्थात बुरे काम का बुरा परिणाम या नतीजा होना। पारा उतरना अर्थात पारा चढ़ जाना मतलब क्रोधित क्रोधित होना, वही पारा उतरना क्रोध कम होना। आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास, अर्थात बड़ा कार्य निर्धारित करके या बड़ा बड़ा लक्ष्य निर्धारित करके छोटे कार्य या छोटे लक्ष्य में लग जाना। पानी पीकर जात पूछना अर्थात कार्य कर लिया उसके बाद उसकी जांच करना। नाक का बाल होना अर्थात अत्यधिक प्रिय होना। अधेली न दे अधेला दे अर्थात दबाव में पड़कर अधिक देने को तैयार हो जाना। कूद कूद मछली बगुले की खाए अर्थात विपरीत कार्य होना। आकाश कुसुम होना अर्थात अनहोनी बात होना, ठीक है, दुर्लभ कोई कार्य हो जाए, आकाश कुसुम होना। अलाली चढ़ना अर्थात सुस्ती आना। धूप में बाल सफेद होना अर्थात अनुभव न होना। बगुला भगत होना अर्थात भीतर से कपटी होना। मेढकी को जुकाम होना अर्थात अपनी शक्ति से बढ़कर बात करना। तेरी मेरी तेरी आगे, तेरी मेरे आगे अर्थात चुगलखोरी करना। योगी था सो उठ गया, आसन रही भभूत अर्थात पुराना गौरव समाप्त हो जाना। लिखे ईसा पढ़े मूसा अर्थात लिखावट में सुंदरता का अभाव होना। लिखे ईसा पढ़े मूसा। बिच्छू का कांटा रोवे, सांप का कांटा सोवे अर्थात मीठी मार अधिक बुरी होती है। बिच्छू का कांटा रोवे, सांप का कांटा सोवे। अवसर चूके डोमिनी गांव ताल बेताल, गावे ताल बेताल अर्थात समय चूकने पर किसी बात का प्रभाव नहीं पड़ता है, समय बीत जाने पर। आप मियाँ जी मांगते द्वार खड़े दरवेश अर्थात दीनहीन व्यक्ति किसी की सहायता नहीं कर सकता है। जहां जाए भूखा वहां पड़े सूखा अर्थात भाग्यहीन को कहीं सुख नहीं मिलता। छटाक चून चौबारे रसोई, छटाक चून चौबारे रसोई अर्थात केवल दिखावा।
गांव में कटहल, गांछ में कटहल, ओठ में तेल अर्थात ख्याली पुलाव पकाना। गांछ में कटहल, ओठ में तेल। पानी न मांगना अर्थात तत्काल मर जाना। पानी न मांगना, तत्काल मर जाना। शैतान की आंत अर्थात बहुत लंबी वस्तु। रीढ़ टूटना अर्थात निराश होना। घड़ों पानी पड़ना, लज्जित होना। छाती पर मुंह दलना, अत्यधिक परेशान करना। कान में तेल डालना अर्थात कुछ न सुनना। हथेली पर सरसों उगाना या हथेली पर सरसों अर्थात कोई दुष्कर कार्य। जौहर खुलना अर्थात भेद का पता लगना। गंगा गए गंगा गए गंगादास, जमुना गए जमुना दास। जिसका कोई दृढ़ सिद्धांत नहीं होता है। गंगा गए गंगादास, जमुना गए जमुना दास। टूट चाप नहीं जुरे रिसाने अर्थात नुकसान हो जाने पर क्रोध व्यर्थ है। टूट चाप नहीं जुरे रिसाने अर्थात नुकसान हो जाने पर क्रोध व्यर्थ है। अंधा पावे आंखें तो पति पाए, अभीष्ट प्राप्ति होने पर विश्वास जम जाना। अंधा पावे आंखें तो पति पाए। घर का जोगी जोगड़ा आन गांव का सिद्ध अर्थात घर के ज्ञानी को सम्मान नहीं देना। ठीक, घर का जोगी जोगड़ा आन गांव का सिद्ध। कौड़ी को न पूछना अर्थात निकम्मा होना। तालू में जीभ न लगना अर्थात चुप न बैठना, चुप न रहना। कान फूंकना अर्थात ज्ञान देना या दीक्षित करना। ठीक है, कान फूंकना अर्थात ज्ञान देना या दीक्षित करना या फिर धीरे से कुछ कह देना किसी को कान में। ठीक, हजामत बनाना अर्थात खूब पीटना। दाहिना हाथ विश्वास पात्र। चचा बनाकर छोड़ना अर्थात खूब मरम्मत करना। ठीक, तो दोस्तों ये सौ अति महत्वपूर्ण muhavre और lokoktiya उनका संकलन था। निश्चित रूप से आप लाभान्वित होंगे इससे। बहुत बहुत धन्यवाद।